स्वागत है ब्रेक के बाद आपका सीटी राशी फल से जुड़े हैं आप और बात करेंगे हम सेंग राशी की कैसा रहेगा उनका यह सब तहा सिंग राची वालों के लिए मैं बता दूँ कि ये सब तहा हलका सा संधर्श पूर्ण आपके लिए रहेगा और पैसों के लिए थोड़ा सा मशक्कत और भागोद भाग दोड़ा आपको करनी पर सकती है मंगा लवार और शनिवार का दिल बेहत ही इसमें उत्तम है बाकी के दिन थोड़े से आपके लिए परेशानी भरे रह सकते है और जीवन साथी से आपको लाग मिलेगा और सासात मैं आपको बताओं कि आप कहीं दूर दराज जदी जा रहे हो भूमने फिरने तो विदेश या करना बात करते हैं गणिया राशी वालों का कैसा रहेगा ये सिता था गणियाराशी वालों के लिए बवतात हूं कि ये सब्ताह बहुत ही जादा आप हर्श वर्धन आपके लिए हर्श पूर्वक रहने वाला है। कोई भी आपके पूराने कारे हैं वो इस सब्ताह आपके घर्दने वाले हैं। आपके लिए मंगलवार, बुदवार और शनिवार भीहदी अच्छा रहने वाला है। इसमें आपको कुछ नया भी कर सकते हो। और साथ-साथ मैं आपको बताऊं कि आपके जो शरीर की कष्ट था दर देते आदी ये भी आपकी दूरी सब्ताह होने वाली है। और आपका हॉस्पिटल इत्याली जाना पर सकता है। तो आपका सक्सेसरेट लग और शासी परदिशत का इस सब्ताहा का है। जी तो बहुत सारी स्वास्य संबंदी परिशानी आने वाली है करने आराशी वालों के लिए तो क्या कुछ उपाई करने होंगे इस सब्ताहाई ने। बहुत आसान सा एक उपाई आप कर दीजिए थोड़ी से दवाईया लेजिए और उस सो हॉस्पिटल में दीजिए यह बहुत अच्छा रहेगा और या जो है आप चुरयाओ को सब्त धानिया दे जिसमें उड़द ना डाल करके वाकिसानी डालेगा आप बहुत उसमें का परियो करें और हो सकें तो आप मुंगा रतनिया आप सब्ताहा लाग करें तो चलिए बात करते हैं अब तुला राशी वालों को जो हमारे दर्शक है उनका सब्ताहा कैसा रहने वाला है यह ओवराल तुला राशी वालों के लिए बहुत ही मिला जुला समय है यह गुद्वार और गुरुवार यह दोनों की दिन आपके लिए बड़े अच्छे है पड़ी बिसन्स डिलेस में होने वाली है और यदि आपको पैसा कहीं से आना था इस सब्ताहा तो वो बिलकुल आने वाला है और उसमें रतिवर का भी संदे नहीं है कि वो पैसा आपका रुकेगा और छिटपूर्ट जो है आपकी याकराए हो सकती है और हो सकता है तो आपको ओफिस के टूर से कहीं दूर जाना पर सकता है तो यह भी आपके लिए बहुत लापरत रहेगा दूसरी और कवों तो घर परिवार में सबसे अन्वन और कुछा सा नोगी लोग बनी रह सकती है और उबरोग सक्सेस रेट आपका पत्पर परिवार में कुछ तनाव रह सकता है तो इसके लिए उपाए बता दीजी तुला राशी वालों के लिए और कौन सा लखी नमर और कला रहेगा इनके लिए उपाए बहुत असान है आप अपने सिहाने में एक चांदी का चोकोर टुकरा डाले वो आपको लाग देगा इस हमते क्या पूरे साल भर जड़ी डालोगी तो पूरे साल पता आपको लाग देगा ये हमता बहुत बहुत अच्छा आपका रहेगा और दूसरी तरफ मैं दे रहेगा कुछ बड़ा करने के आपकी कोशिश रहेगी लेकिन उस कोशिश में आप जो है हलके से नाकामयाब रह सकते हो और नौकरी यदि तब्दील करना चाहते हो तो इस सब्दा हाप रोक जाए बुद्ध शुकर और सौ बार ये तीनों तीन ठीक नहीं है और हो सके तो सब्दा कोई बड़ा कारे ना करें कि इतना अच्छा नहीं है विशेश तोर पर मैं आपको बताओं कि लगभग सक्सेस रेट आपका पंदाली प्रतिशत के आस पास का है और माता से आपको बड़ा सुख मिलने वाला है और कोई गिफ्ट जमीन इत्यादी आपको मिलना भी अच्छा नहीं है लेकिन और भी बहुत सारी परिशानी है तो आप उपाए भी बता दीजिए विश्चिक राशी वालों को क्या कुछ करने होंगे इस सब्दाह को अच्छा करने के लिए साइंकाली इन समय में आप क्या करें कोईला दिये और कोईले के साथ साथ कुछ रसी ना भी और कुछ लॉंग लिए इसके एक पोटली बनाई है सर्क वपरवार करिए 111 सुनफों के आप उमार दिया कहीं दबा दी पूरा हफता आपका बहुत ही अच्छा जाएगा हफता क बहुत अच्छा सोच आपकी बड़ी अच्छी रहेगे और इस सब्तहा जितने भी बुरे आपके साथ इस अतना घटनी थी तो बिलकुल नहीं घटेगी और सब कुछ पॉजिटिव बेर आपका जाएगा लकिन अमबर आपके नौ है तिले रखा में करेंगे लेकिन समय है चोटे से ब्रेक का मिलते हैं ब्रेक के बाद और बने रहे हैं आप सीटी जनलिक साथ